बहुत ही शर्म की बात है जो तथाकथित सनातन धर्म के ठेकेदार बने हैं वो इस सवाल पर, उस बात पर, इस मुद्दे पर जवाब दें कि क्या कहाँ चूक हुई कि जो लड्डू राम मंदिर में जो उद्घाटन कार्यक्रम हुआ राम मंदिर का, उसमें भी वो लड्डू आए जिसमें मछली के अंश मिले हैं, अंडों का और कई चीज़ें उसमें शामिल हैं।
तरफ धर्म के ठेकेदार है बीजेपी और दूसरी तरफ इस तरह से धर्म के साथ खिलवाड़ हो रहा
यही असली चेहरा चरित्र है भारतीय जनता पार्टी का। ये मामला कहीं से निकल के आया है, ऐसे कई सारे मामले हैं जहाँ पे ये चीज़ें नहीं निकल के आ पाती हैं, बाकी असली चीज़ यही ये निकल के आ गया है। भारतीय जनता पार्टी ने ऐसे बहुत सारे कर्मकांड कराए हैं।
सबसे पहले तो इस मामले में जो वहाँ के मठाधीश हैं, जो हिंदू के ठेकेदार हैं, ये सवाल उनसे होना चाहिए और उनको खुल के जवाब देना चाहिए। इस मुद्दे पर उनको बिल्कुल शांत नहीं रहना।
ये बताइए, अयोध्या जैसे मंदिर में, राम मंदिर में जो विश्व प्रख्यात, उसके नाम पे भारतीय जनता पार्टी 2014, 2017, 2019 में इतनी बड़ी बहुमत पाई और वहाँ पे एक दलित महिला को, दलित लड़की को वहाँ उसका बलात्कार कर दिया गया। सफाई करने वाली दलित समाज की लड़की का बलात्कार कर दिया गया है और 9 लोगों बताया जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी से कहीं ना कहीं जुड़े हैं, उनके अनुषांगिक संगठनों के सदस्य हैं। बताइए कितनी बेशर्मी की बात है।
है। नमस्कार, मैं हयात अब्बास और आप देख रहे हैं 4PM news network, जहां भारतीय जनता पार्टी धर्म के नाम पर लोगों को ठगने का और बेवकूफ़ बनाने का काम करती आई है, ऐसा विपक्ष का कहना है। वहीं एक बार फिर से तिरुपति के लड्डू जो हैं वो चर्चा में हैं। दरअसल उन लड्डुओं में मांस और मछली के अंडों की होने की पुष्टि हुई है। तब से बवाल मचा हुआ है, सियासी घमासान मचा हुआ है। विपक्ष भी जो है टारगेट कर रहा है, विपक्ष भी हमलावर है बीजेपी पर। और सुनने में ये भी आया है, सूत्रों के अनुसार ये भी पता चला है कि वही लड्डू अयोध्या राम मंदिर भी गए थे। इससे कितनी आस्था को आहत हुआ है, कितनी ठेस पहुंची है। और बड़ा सवाल भारतीय जनता पार्टी पे है कि जब वो बुलडोज़र चला देते हैं, सब पता कर लेते हैं, तो आखिर यहाँ पर कैसे चूक हो गई, कैसे इतने श्रद्धालुओं की आस्था के साथ खिलवाड़ हो गया। दूसरी तरफ राहुल गांधी की मैं बात करूँ, अमेरिका से सीधे हरियाणा पहुंचते हैं, उस जिस नौजवान से वो वादा करके आए थे, राहुल गांधी पे FIR हो जाती है, आतंकवादी कहा जाता है, तमाम तरह के बयान, क्योंकि हरियाणा चुनाव सर पे है और भारतीय जनता पार्टी को एक बार फिर से डर का हार का डर सताने लगा है, माफ़ कीजिएगा। लोगों के बीच और चर्चा की शुरुआत कर लेते हैं। सबसे बड़ा तो मुद्दा जो चल रहा है वो तिरुपति के लड्डू हैं। उनमें जो जिस तरह से मांस और मछली के अंडे होने की पुष्टि हुई है, उसे लोगों को कितना आहत हुआ है, क्योंकि ये जो धर्म को लेकर और इस तरह की चीज़ें जब सामने आती हैं तो लोगों की आस्था को बहुत ठेस पहुंचती है। वो लड्डू राम मंदिर अयोध्या भी पहुंचे थे।
बहुत ही शर्म की बात है जो तथाकथित सनातन धर्म के ठेकेदार बने हैं वो इस सवाल पर, उस बात पर, इस मुद्दे पर जवाब दें कि क्या कहाँ चूक हुई कि जो लड्डू राम मंदिर में जो उद्घाटन कार्यक्रम हुआ राम मंदिर का, उसमें भी वो लड्डू आए जिसमें मछली के अंश मिले हैं, अंडों का और कई चीज़ें उसमें शामिल हैं। तो ये सवाल उनसे है कि सोचिए कितनी बड़ी, बहुत लोगों की भावनाएं आहत हुई हैं, कैसे हुआ, इसकी जांच होनी चाहिए। इसमें
बड़ी बड़ी बात यह है कि अभी तक के खामोश है बीजेपी पार्टी,
प्रधानमंत्री को खुद इस मुद्दे में उतर आना चाहिए। सोचिए कितना बड़ा मामला है ये। सर, हम लोग नॉनवेज नहीं खाते हैं, लेकिन जो खाते हैं उनका सम्मान करते हैं, उससे कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन ये बताइए हमारे लड्डुओं में और जो राम मंदिर में भी पता सूत्र बता रहे कि उसमें भी लड्डू आए और उसमें ऐसी चीज़ें मिली हुई हैं, बहुत ही शर्म की बात है। इसमें भारतीय जनता पार्टी के जो लोग हैं, जिम्मेदार हैं, अधिकारी हैं, ये सवालिया निशान उन पे है, उनको अपना मुंह खोलना चाहिए, जवाब देना चाहिए कि कैसे हुआ, इतनी बड़ी चूक, इतनी बड़ी भूल कैसे हुई।
और ख़ासकर जबकि लोग जो स्थान है, जो पवित्र स्थान है, वहाँ मंदिर पे जाना, मंदिर के अंदर वो प्रसाद में बटना, ये एक अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है और शर्म की बात है, क्योंकि मंदिर में श्रद्धालु जाते हैं, भगवान के ऊपर वो लड्डू चढ़ते हैं। किस तरह से देख रहे हैं कि एक तरफ धर्म के ठेकेदार है बीजेपी और दूसरी तरफ इस तरह से धर्म के साथ खिलवाड़ हो रहा है।
यही असली चेहरा चरित्र है भारतीय जनता पार्टी का। ये मामला कहीं से निकल के आया है, जान ऐसे कई सारे मामले हैं जहाँ पे जान ये चीज़ें नहीं निकल के आ पाती हैं, बाकी असली चीज़ यही ये निकल के आ गया है। भारतीय जनता पार्टी ने ऐसे बहुत सारे कर्मकांड कराए हैं, उनका सिर्फ नकली चेहरा सनातन धर्म को बचाने का, दिखाने का, हिंसा को बढ़ाने का, उनको बताना चाहिए इस मामले में इतनी बड़ी चूक कैसे हुई, किस किस व्यक्ति को, किस एजेंसी को ये आर्डर दिए गए थे जो लड्डू बनाने में इतनी बड़ी भूल हो गई, क्या साजिश थी क्या नहीं थी, ये बात सवालिया निशान उन पर है। ये मुद्दा उनको इस मुद्दे बोलना चाहिए मुखर होकर के।
बिल्कुल, और बीजेपी के नेता भी खामोश हैं, वो नेता भी खामोश हैं जो राहुल गांधी के जीभ कटाने की बात कह देते हैं, इनाम रख देते हैं, आतंकवादी कह देते हैं। आज वही नेता खामोश है इतने बड़े मुद्दे पर।
ऐसे बेशर्म नेताओं को इस पर जवाब देना चाहिए और आप लोगों को भी पूरी मजबूती से उनसे सवाल पूछना चाहिए कि जब आप कहते हैं विपक्ष के नेताओं को घेरते हैं धर्म के मुद्दे पे, तो धर्म के बताइए कितनी भावनाएं आहत हो जाएंगी कि कितने लोग हैं जो अपने भगवान को मानते हैं, उनका प्रसाद ग्रहण करते हैं, उनके प्रसाद में इतनी बड़ी मिलावट कैसे, बताइए। सवाल उनसे पूछना चाहिए, उनको जवाब देना चाहिए इस चीज़।
बहुत बहुत बड़ा सवाल है, लोग इससे आहत कितने हैं, क्या सोच रहे हैं आप लोग? भाई आप लोग ने भी तो वो प्रसाद खाया होगा।
सबसे पहले तो इस मामले में जो वहाँ के मठाधीश हैं, जो हिंदू के ठेकेदार हैं, ये सवाल उनसे होना चाहिए और उनको खुल के जवाब देना चाहिए। इस मुद्दे पर उनको बिल्कुल शांत नहीं रहना, क्योंकि वही हिंदू के ठेकेदार बनते हैं और हिंदू का ही अपमान हो रहा है, पूरी तरह से अपमान हो रहा है, हिंदू शर्मसार होते जा रहा है। उस पर उनको जवाब देना चाहिए, लेकिन आज कोई नहीं बोलने वाला है। तो भाजपा का यही रहता है कि ज़रा सबका काम लेना होता है तो सबको हिंदू बनाओ, उसके बाद वो अपना काम करते हैं सब।
मतलब जब इस्तेमाल करना होता है तो चुनाव भी तो आने वाले हैं, उपचुनाव है 10 सीटों पर और ये विधानसभा चुनाव चल रहे हैं हरियाणा, कश्मीर, झारखंड।
चुनाव में वो
हम तो कह रहे हैं जो उत्तर प्रदेश में 10 जगह 10 सीटों पे उपचुनाव होने हैं, भारतीय जनता पार्टी वहाँ पे प्रत्याशी ही मत खड़े करे, क्योंकि उसका सफाया हो जाने वाला, जमानत जब्त हो जाएगी 10 की 10 सीटों पे। आप देखिएगा परिणाम जब आएंगे तो उत्तर प्रदेश की जनता जो प्रारूप 2027 में उसका आने वाला है,
योगी जी तो कह रहे हैं भस्मासुर समझने लगे हैं खुद को, यहाँ की सीटें जीत के। अखिलेश यादव अब देख के अब बताएंगे हम, अब जवाब देंगे उपचुनाव को।
ये उनकी निराशा और हताशा का कारण है। आप देख लीजिए, मिल्कीपुर की जिम्मेदारी माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी को मिली है और मुख्यमंत्री जी आप चाहे जितनी प्रतिष्ठा बना लीजिए, मैं दावे से कह रहा हूँ वो 40-50 हजार से विधानसभा समाजवादी पार्टी जीत के आएगी।
क्या क्या कह रहे हैं आप उपचुनाव को देखते हुए?
उपचुनाव का ये मुद्दा है कि अगर वो अपने सत्ता का दुरुपयोग कर लेंगे तो एक सीटें पा जाएंगे, नहीं तो वो एक सीट भी पाने वाले नहीं हैं।
को खामोश है भारतीय जनता पार्टी।
गलत बात है भाई, हैं, ये तो गलत है। हिंदू के हम तो हैं हिंदू के
गलत है। आप लोगों को कितना आहत हुआ है, क्योंकि वहां पे तो सारे श्रद्धालु पहुंचे हुए थे।
जी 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 जी, ये तो भगवान के यहाँ जो गलत हो रहा है, हनुमान जी के यहाँ अयोध्या में, ये तो गलत है। ये है कैसे निकला है, अब इसको जांच किया जाए।
अभी तक के खामोश क्यों है बीजेपी?
बीजेपी खामोश नहीं है, करेगी, जांच कराएगी, ऐसी बात थोड़ा है।
कब कराएगी? इतना बड़ा कांड हो जाता है अयोध्या में भी, वो लड्डू चले जाते।
जांच शुरू है, जांच शुरू है, ऐसी बात नहीं है, जांच शुरू है।
अच्छा, ये लड्डू बनाए किसने और कैसे इतना इतना बढ़ गया वहां तिरुपति में, यहाँ तक के आ गया, अयोध्या में भी आ गया,
हाँ, अब ये सब धीरे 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 पता चलेगा सब।
तो तब तो बहुत देर हो जाएगी।
हाँ, देर नहीं होगा, जांच चालू है।
ये कह रहे धीरे धीरे पता चलेगा भाई, इस तरह से तो आस्था से आप लोगों की खिलवाड़ हो जाएगा।
नहीं तो वही हिंदू का आस्था के साथ धीरे धीरे क्यों, हिंदू का आस्था में तो फास्ट ट्रैक पे उसको चलाना चाहिए।
हाँ, ठोको नीति पर सवाल है योगी आदित्यनाथ के, लेकिन अब सवाल ये बड़ा उठ रहा है कि अभी तक वो मुजरिम नहीं पकड़े जा रहे हैं जो आस्था के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं।
नहीं, आस्था के साथ जो खिलवाड़ करे जा रहे हैं, किए जा रहे हैं, उनको पकड़ना चाहिए। और कानून व्यवस्था के नाम पे जो मुख्यमंत्री बार बार माननीय अखिलेश यादव जी को, समाजवादी पार्टी को दोषी ठहराते हैं कि
वो कहते हैं जब भी माफियाओं को कहा जाता है तो सरगना को बहुत प्रॉब्लम होती है।
सरगना तो असली सरगना तो माननीय मुख्यमंत्री जी हैं। ये बताइए, अयोध्या जैसे मंदिर में, राम मंदिर में जो विश्व प्रख्यात, उसके नाम पे भारतीय जनता पार्टी 2014, 2017, 2019 में इतनी बड़ी बहुमत पाई और वहाँ पे एक दलित महिला को, दलित लड़की को वहाँ उसका बलात्कार कर दिया गया। सफाई करने वाली दलित समाज की लड़की का बलात्कार कर दिया गया है और 9 लोगों बताया जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी से कहीं ना कहीं जुड़े हैं, उनके अनुषांगिक संगठनों के सदस्य हैं। बताइए कितनी बेशर्मी की बात है। लखनऊ जैसे उत्तर प्रदेश के राज्य में, ये राजधानी है, यहाँ पे एक दरोगा महिला को उठा लिया जाता है और सोचिए वो तो दरोगा है, उसके ऊपर प्रशासनिक उसके ऑफिस के संबंधी लोगों का दबाव होगा, हो सकता है उसका बलात्कार हुआ हो, क्या हुआ हो।
और एक तरफ बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नारा है।
शर्म करनी चाहिए इनको। बताइए कैसा गृह मंत्री जी आए थे 2022 के चुनाव में, कह के गए थे कि यहाँ उत्तर प्रदेश में सर्वस्व राम राज स्थापित है। कहे गए थे कि 12 बजे रात में गहने पहले पहनकर महिलाएं 12 बजे रात पे कहीं भी घूम सकती हैं। बताइए, एक दरोगा को उत्तर प्रदेश की राजधानी में नहीं बचा पाए आप?
इसी रामराज की कल्पना की थी आप लोगों ने, यही उम्मीद थी आप?
ये भारतीय जनता पार्टी का ढपोसला है जो भारत 2024 में उसका ये हाल हुआ है। लोग जान गए कि ये सब फर्जी हैं। ये सब जो बातें करते हैं जनसभाओं में बोलते हैं, ये सब फर्जी है।
तो देखिए, तिरुपति के लड्डू पे घमासान मचा हुआ है, लोगों के आस्था के साथ कहीं ना कहीं खिलवाड़ किया है भारतीय जनता पार्टी ने और इसका खामियाजा जिन राज्यों में विधानसभा है वहां तो दिखेगा और उत्तर प्रदेश के उपचुनाव में भी साफ देखने को मिलेगा। कैमरा पर्सन सत्यनारायण के साथ मैं Hayat Abbas, 4PM news network.